मेश राशिफल आने वाले कल का राशिफल मेश राशी बटा मेश राशिफल संडे 17 दिसंबर 2023 मित्रों या परिवार के सदस्यों के साथ मौजमस्ती भरी यात्रा आपको सुकून देगी आज आप काफी पैसे बना सकते हैं लेकिन इसे अपने हाथों से फिसलने न दें अपनी जीवन में एक संगीर पैदा करें समर्पन का मूल्य समझें और हृदय में प्रेम वक्रितग्यता के फूल खिलने दें आप अनुभव करेंगे कि आपका जीवन अधिक अर्थपूर्ण हो रहा है आपका संगी आपका भला सोचता है इसलिए कई बार आप पर गुस्सा भी कर बैठता है उनके गुस्से पर नाराज होने से बहतर यह होगा कि आप उनकी बातों को समझें अंजान लोगों से बात करना ठीक है लेकिन उनकी विश्वसनेता जाने बिना उनको अपने जीवन की बाते बताकर आप अपना वक्ती जाया करेंगे और कुछ नहीं विश्टेदारों के चलते जीवन साथी से वादविवाद हो सकता है लेकि आखिर में सब ठीक हो जाएगा ग्रह इशारा कर रही है कि धार में क्रियाकलापों की अधिक्ता हो सकती है मसलन आप मंदिर जा सकते हैं दान्दक्षिना भी संभव है और ध्यानधारना का अभ्यास भी किया जा सकता है उपाय लव लाइफ को अच्छा रखने के लिए एक दूसरे को चांदी की वस्तुए भेंट करें व्रिश राशिफल आने वाले कल का राशिफल व्रिश राशी बटा व्रिशभा राशिफल संडे दिसंबर सत्रह 2023 मौजमस्ती की यात्राएं और सामाजिक मिलजोल आपको खुश रखेंगे और सुकून देंगे आर्थिक तौर पर सिर्फ और सिर्फ एक स्रोथ से ही लाब मिलेगा अगर आप अपने साथी के नजरिये को नजर अंदास करेंगे तो वह अपना आपाख हो सकता सकती है किसी दिल्चस्प इनसान से मिलने की प्रबल संभावना है बेवज की उलजनों से दूर होकर आज आप किसी मंदिर, गुरुद्वारे या किसी भी धार्मिक स्थल पर अपना खाली समय बिता सकते हैं अगर आप अपने जीवन साथी से सनेह की आशा रखते हैं तो यह दिन आपकी आशाओं को पूरा कर सकता है किसी पेड की छाव में बैठ कर आज आपको सुकून मिलेगा जीवन को आज आप नस्दीक से जान पाएंगे उपाए सुबह, शाम और रात को धीरे धीरे शांत मन से का 28 या 108 बार उच्चारन करने से पारिवारिक जीवन अच्छा रहेगा मिथुन राशिफल आने वाले कलका राशिफल, मिथुन राशी, बटा मिथुन राशिफल संडे, 17 दिसंबर 2023 खाने पीने की ऐसी चीजों से बचने की कोशिश करें जिन में कॉलिस्ट्रॉल की ज्यादा मात्रा है जिन लोगोंने किसी रिष्टेदार से पैसा उधार लिया था उनको आज वो उधार किसी भी हालत में वापस करना पड़ सकता है आज के दिन बिना कुछ कास किये आप आसानी से लोगों का ध्यान अपनी और आकर्शित करने में काम्याब रहेंगे रोमांस के लिए अच्छा दिन है तनाव से भरा दिन जब नजदी की लोगों से कई मतभेद उभर सकते हैं आप और आपका हमदम एक दूसरे से आज एक दूसरे की खूबसूरत भावनाओं का इजहार कर सकेंगे दोस्त अकेलापन दूर करने के सबसे अच्छे माध्यमों में से एक हैं दोस्तों के साथ समय बिताकर आज के दिन आप बहतरीन चीज में समय निवेश कर सकते हैं उपाय तामबे का सिक्का अथवा टुकड़ा जेब में रखने से स्वास्थ्य अच्छा रहेगा करक राशिफल इससे पहले की नकारात्मक विचार मानसिक बीमारी का रूप ले लें आप उन्हें कत्म कर दें ऐसा आप किसी दानपुने के काम में सहभागिता के जरिये कर सकते हैं जिससे आपको मानसिक संतोश मिलेगा आपको कमीशन, लाभांश या रोयल्टी के जरिये फायदा होगा घर का कुछ समय से टलता आ रहा कामकाज आपका थोड़ा वक्त ले सकता है कलत फमी या कोई कलत संदेश आपका गर्मजोशी भरा दिन ठंडा कर सकता है आज ऐसे बरताफ करें जैसे की आप सुपरस्टार हैं लेकिन सिर्फ उन चीजों की ही प्रशंसा करें जो उसके काबिल हैं अपने जीवन साथी के किसी काम की वजह से आप कुछ शर्मिंदगी महसूस कर सकते हैं लेकिन बाद में आपको महसूस होगा कि जो हुआ अच्छे के लिए ही हुआ जीवन की परेशानियों को दूर करने के लिए आज आप किसी मनोवैग्यानिक चिकितसक से मिल सकते हैं उपाए अगर संभव हो तो अपने घर में एक कुट्टा पालें इससे प्रेन संबंध अच्छे रहेंगे